इंट्रोडक्शन टू सोस्योलोजी ये विश्याईनी अंदर सोस्योलोजी ने समझेवा माटे सोस्योलोजीकल केटलाक कंसेप्ट आपणे क्लियर होवा जोईए ते द्रश्टी ये गणावजा कंसेप्ट नी आपणे चर्चाओ करी छे आजे उँँ चर्चा करवानो छू दरज्जो दरज्जना प्रकारो अने भूमीका अने भूमीका संकर्ष आ चार मुद्दाओनी चर्चा आजे करवा जही रहा छे दरज्जो समाज रचनानू समाज व्यवस्थाना एक पायाना एकम छे दरज्जो अने भूमीका एक रूपक तरीके जेम आपणे कैयेतो मकान छे दिवालो तो बनेलो एक गोथाओनी छे येम समाज रचना पन जुधा जुधा दरज्ज अने भूमीकाओनी एक drive रचना छे और ये एना आधारे समाज व्यवस्था गोट्वाइए छे तो समाज व्यवस्था माटे दरज्यो और भुमीका ए문 खूब अगत्यनू छे इना आधारे ज़ moo शवच अन्वRO UA اज तो जो एट ले शुब ? प्रवरतता होई छे, पन यहां आपने सोस्योलोजिककली परिभाशानी अंदर, समाज शास्त्रणी परिभाशानी अंदर दरज्जाने समझेवा माटे आपने प्रयतना करीशु। तो समाज नी अंदर व्यक्ति जे छे व्यक्ति ने जुदा-जुदा स्थान मडेला होई छे जुदा-जुदा एने हुद्धा मडेला होई छे साधी भाष्यामा कहिए तो तो आज ये जुदा जुदा स्थान छे इस स्थान व्यक्तिने समाज का तो आपे छे का तो समाज मा थी व्यक्ति इस स्थान मिलवे छे तो समाज मा व्यक्तिने मलेलू स्थान भुद्धो जैने दरज्यो कहवा मा आवे छे आ कंसेप्ट ना अधारे आपने जो यह तो समाज मा बेप्रकार ना दरज जाओ होई शे नंबर वन पहलो से अर पहलो जो इतले के आपवा मा आवेलो दरज जो समाज नी अंदर व्यक्ती ने कितलाक दरज जाओ, कितलाक होद दाओ, कितलाक स्थानो एना जन्दमना आधारे आकवामा आवे छे समाज जन्दमना आधारे एने हुद्दो एने स्थान समाज मा एने प्राप्त थतू पोई छे जैने वंश परंपरा गत वार्षामा मलेलू स्थान तरीके पन उलकवामा आवे छे कोईपण प्रयत्न कर्यावगर र्यक्तिने जन्मना आजारे आख्वामा आउटू स्थान खासकरीने रुडिगत जे समाजो हता परंपरागत समाजो हता ये परंपरागत समाजो नी अंदर आ रुडिगत स्थानों पदन महत्व हतु तो आरिते जे रुडिगत, वार्षागत, कोईपण मेहनत मजूरी कर्या वगर केवड ने केवड जन्मना आधारे व्यक्तिने समाज मा कोई स्थान मले तो एवा स्थानने अरपित दरज्यो तरीके उलखवामा आवे शे दखला तरीके जाती तो व्यक्ति स्त्री तरीके जन्मे छे के पुरूश तरीके जन्मे छे जो स्त्री तरीके जन्म लिदो होए तो समाज एने जन्मतानी साथेज पुरूश तरीके जन्म लिदो होए तो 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 पुरूश तरीके जन्म लि जे गनाती मां, जे परिवार मां जय अने जन्दम लिदो होए, ए गनाती नों होद्दो ये इने स्थान, के दाखला तरीके ए कोई पटल ना गेर जन्दम लिदो होए तो पटल बनवा मांटे एने प्रयातन नक्त करवानों, एनू जन्दम ये जे एनू प्रमान पत्तर शे, पटेल ना गरे जन्मली तो होए तो पटेल तरीके ना जिव्वा ना अधिकारो एने जन्मतानी साथेज एने परिवार एनो कुटोम एने समाज एने आपेश कुछ दलीतना गरे जन्मली तो होय तो दलीतना अधिकारो स्पान होद्दो एने जन्मतानी साथेज अटोमेटिकली मली जतो होय छे तो जाती, धर्म, ग्नाती, अब दाजे दरज्याओ छे ए जन्मना आधारे एने प्राप्तत थता होय छे तो आवा प्रकारना दरज्याओ जैने अरपीत दरज्या तरीके उलखवाँ मा आवेशे अने अरपीत दरज्याओ नूपण समाजे मा एक आगवू स्थान छे समाजे मा एनु आगवू महत्त वन छे अने ए व्यक्ती जा जन्मे ङें होए जा जन्मलीदो छे ये ज शमाज नी अंदर एन्ने ए स्थान मेढवीने जिवन्द परियंत एने ए स्थान मा एने रहवू पड़े छे समाज एनों पीछो छोड़तू नथी समाजय वेवस्था एनूं लेबल लैशुकतू नथी दखला तरीके श्त्री तरीके जन्म लिदो हो ये तो श्त्री तरीके ना अधिकारो येनो होद्दो येनो श्त्री तज्ये छे ते येने जन्म दानी साथ येने समाज येने आपे छे श्त्री तरीके जिवन जिवान अधिकारो येने आपे छे येने होद्दो आपे छे कोनी साथ केवा प्रकार ना एमके सामाजिक सबंदो राखवा कोनी जोड़े बोलवू केवा व्यवसायो करवा अब दहाज अधिकारो एने स्तरी तरीके जन्दमल लिदो छे एटले समाज एने स्तरी तरीके ना अधिकारो एने आपी देच अधिकारो प्राप्त करवा माटे अने कोई प्रहत करवा नो नसी अधिकारो समाज एने आपे छे विशेश अधिकारो एने आपे छे समाज पुताना परिवार नी अंदर मनो के कोई आर्थिक नीणे लेवो होई कोई समाजिक नीणे लेवो होई तो आखरी नीणे पुरूष ए सत्ता स्थाने छे अने ये सत्ता एने समाज आपी छे तो आपने आपने पुरूष प्रधान समाज व्यवस्ता आपने कई ये छे तो आब दा जे होत्गाओ छे आब दा स्थानों जे छे ये व्यक्तिने जन्म साथे संकड़ाएला छे तो आणे केवाई अरपित एने मेडवा माटे को प्रयत्न नथी करे ये वहाँ प्रकार ना डखला तरीके गुजरात मा जन्मेव होए तो गुजराती बनवा माटे एने प्रयत्न नत करवानों एने बावबोलिक एरिया गुजरात छे एन गुजरात मा जन्मली दो शे इतल नाती धर्मनी अंदर जैने जन्दम लिदो छे एनुो फद्धो एनु स्थान एने समाज आपे छे एना माटे फक्त जन्दम एकज निणा एक परीबर छे बिजु कोई निणा एक परीबर एमा बात बज़ेउटू नथी आप रकारे जारे समाज मा हुद्धावो मरता होई छ खास करीने आजना आधुनिक यूगनी अंदर जारे उज्जोगी करण ठयू छे एना परिणा में श्रम विभाजन ठयू छे परन्तु अर्पित दरज्यों जे छे एक खास करीने परंपरागत समाज व्यवस्थानु एक महत्वनु पासु छे रुडिगत समाजनु ग्रामिन समाजनु परंपरागत समाजनु एक महत्वनु पासु ए अर्पित दरज्यों छे आर्पित दरज्यना निनाएक परिबड़ों मां हमणा तयू ए प्रमाणेक नंबर वन टैल्लू आवे छे लिंग ए elasticity के जे जाती तरिके आने जन्म लिदो होई स्त्री के पुरूष तरिके आने लिंग ना अधारे समाज आपी देशे लिंग एतले के जाती इस्त्री छे के पुरुष छे इस्वप्रहेत नथी बडली शक्तों नथी एने स्त्री बनवा के पुरुष बनवा माटे जाते कोई महनत करवाने नथी जन्मना आधारे एने स्त्री के पूरुष तरीके ना अधिकालो एने होद्दो एने स्थान प्राक्त धाईज बिजु नीडा एक परिबड़ छे वय वय एतले के उमद समाज मां व्यक्ती ना वय वधिवी ए व्यक्ती ना एमके पोताना प्रयत्नो थी ये वधिती नथी के गटती नथी जारे ए बालक होई छे एटले बालक तरीके नू एनो होद्दो एनू स्थान समाज एने अटोमेटिकली आपे है छे नानो बालक तरीके नो होद्दो बालक तरीके ने एनी पासे अपेक्षाओ बालक तरीके ने एनी पासे जे अपेक्षाओ राखवा मावेश ये बालक छे एटले आबदू करे नानो बालक छे एटले एनी पासे आवा वर्तन नी अपेक्षा राखी शकाए तो बालक तरीकेनों होद्धो मेलववा माटे रिप्तीय कोई प्रहात्त नगरवानों नथी यह समय जाएचे यह युवान बन माते प्रहात्त नथी करवानों कुद्रत डीरिते जएनी उमर वदेचे अने युवान बने छे त्यारे समाज एने बाड़क माथी युवान तरीके नो हुद्धो आपे छे याने स्थान आपे छे युवान तरीके एनी पासे अमुख वर्तनी नी अफेक्षा राखे छे समय जाए छे त्यारे वडिल बने छे व्रुद्ध बने छे तो वडिल तरीके नो वयो व्रुद्ध तरीके नो होद्धो एने स्थान एने समाज अटोमेटिकली एने उमर ने ध्यानमा राखी ने आपे छे यह ग्रना वडिल छे समाज नो वडिल छे अपनों आगेवान छे एन्य आवुज वर्तन होवू जोईए एन्य आरिते वर्तन करवू जोईए एन्य सलाहसुचन लेवी जोईए तो समाज जेशे जहें उमर बतलाई छे एम एना जेस्थानों जेशे आटोमेटिकली बदलाई छे तो एपन कोई प्रयत्न कर्यावगर होद्दावों मड़े छे उमर ने ध्यानमा राखी ने तो एपन अर्पित दरज्जों छे तो लींग उमर अने रक्त सबंद छेल्लू छे रक्त सबंद योना आधारे एटले के जैना गरे जन्म लिदो होए एना सर्गा हो ये आटोमेटिकली आना सर्गा बनी जाई छे जे परिवार नी अंदर जन्म लिदो छे ए परिवार नी अंदर माना भाई छे ये आटोमेटिक जन्मनार बाड़कनो मामा बने शे जे कुटुम मा जन्मा लिदो शे एना पप्पा जे शे एना मोटा के नाना भाई ओटोमेटिकली एना काका बने शे तो काका के काकी के मामा के मामी शुध्वा माटे जवू पर तू न थी लोहिनों सबंद जैना परिवार मां जन्म लिदो छे एना लोहिना जे सबंदियों छे ये बद्धा ये बालक ना सबंदियों बनी जाई छे एटले भाई भाभी के मामा मासी शोद्वा जवानी जरूर नथी अटोमेटिकली जे परिवार ना जे सदश्चो जे छे जे परिवार मां जन्म लिदो छे एना जे सब्व्यों जे छे एना सगा बडी जाई छे जैने क्यावाई रक्त सबंदित आधारी मरता दरच जाओ मामा मासी पोई पुवा काका काकी तो ए बनावा पड़ता नथी परन्तु ए ओटोमेटिकली भार्षामा एने आ हुद्दाओ मरेश तो आने क्यावाई रक्त सबंदित दरच जाओ तो आवदा दरच जाओ छे समाजनी अंदर कोई पन प्रकार नो प्रयत्न करया वगर मेहनत मजूरी करया वगर लाइकात मेलव्या वगर फक्त ने फक्त जन्मना एकज क्राइटेरिया ना आहधारे आवदा होद्दाओ आवदा स्थानो ज्यक्तिने मरता होई शे अनि अगव उपण में कर्विए प्रमाणे के जे दरच जाओ छे समाज वेवस्था नी एक एक एमक्यावाई के पाया नू एकम छे जो आवदा दरच जाओ ना होई तो समाज वेवस्था टके नी तो आ जुदा जुदा दरच जाओ होई छे बीजी आपड़े वात यहां करवानो छुद प्राप्त दरच जाओ एना थी बिलकुल जुदाज प्रकार नो कंसेप्ट के प्राप्त दरच जो छे फक्त जन्मना आधारे नहीं परन्तु मेहनत्ति व्यक्ति अमुक लाइकात अमुक आवडात अमुक एमके एनू लाइकात प्राप्त करेंगे प्राप्त करें संगर्ष करेंगे प्राप्त करेंगे माटें लाइकात दरत जुद पड़ें । तो अमुक लाइकात ना आधारे, अमुक सैक्षणिक लाइकात प्राप्त करी छे, यहने कोई कोर्स करे ओछे, यहने कोई स्पर्दात्मत परिक्षाओ पास करी छे, यहने MBBS डॉक्टर नी डिग्री मिडवी छे, समाज MNM वार्षा मां डॉक्टर बनावती न थी. ज्यम्नाती नो दरत्य आप्रें, जो आधारे, हरीजन न गहरजन में चैक्षे, तो वार्षा मां गर्वी यहने सीरी मिज्य सकता है स्थान. जिवन परियंत टकी रहें चैने बढ़ली शक्तों नथी स्वप्रयात नथी बढ़लातों नथी श्त्री के पूरुज तरीके गमेते लों संगर्ष करें पर एनों दरजों बढ़लातों नथी परन्तु प्राप्त दरज्जानी अंदर भ्यत्ती महनत मजूरी करीने संगर्ष करीने अमुक लाइकात केडवीने अमुक स्टेक्शनिक लाइकात टेक्नोलोजीकली याणी आवड़त ये केडवीने अमुक हुद्धा हो प्राप्त करें और मैं प्राप्त दरज्जों जनके डॉक्टर बनवू होए तो पोताना वारसदारों मा कोई डॉक्टर होए तो पिता पपा डॉक्टर होए तो वारसा मा दिक्रो डॉक्टर बनी शक्तो नथी डॉक्टर न गहर जन्म लिदो होए तो शिक्षक अन्जिनियर डॉक्टर के कोई पन टेक्निकल पोस्ट मेडवा माटे व्यक्तिये जाते मैनत मजूरी करी ने शंगर्ष करी ने ओ लाइकात मिडवे छेनि लाइकात नी चकास नी समाज करे छेन चकास करया पच्ची एन्ये ए हूद्दो आपै छे जन्ये प्राप्तदरज़ों केवा मा आवे छे तो संगर्ष करी ने जे होद्धाओ जे स्थान प्राप्त मेलवबामा आवेशे एने प्राप्त दरज्व तरीके उलखवामा आवेशे आजना अधुनीक युग नी अंदर 21 सदी नी अंदर हवे प्राप्त दरज्जानु महत्व दिन प्रति दिन वदुतु जाईशे पहलाना समयनी अंदर वार्षागत होद्धाओनु महत्व हतु गाममा वार्षागत सर्पंच नो छोक्रो सर्पंच बनतो हतो जमने गामनों मुखी कहवामा आवे आजे शक्य नथी आजे जो सर्पंच बनवु होए के कोई पाण पोलिटिकल पार्टी मा एने चुटावु होए तो जाते महिनत करवी परशे लोकोना काम करवा परशे एने पोतानी आवळत बतावी परशे पच्छी समाजे एने महत आपेशे पोतानों नेता एने श्विकारेशे समाजे एनी परिक्ष्या करेशे और परिक्ष्या करेशे पच्छी एने ये होद्धो आपेशे अने आजना युदनी अंदर आ भोद्दानु महत्व आ दरज्यानु महत्व आजे वधी रहुँ छे अर्पित दरज्यानु महत्व आजे घटी रहुँ छे शिक्षक बनवू होई तो बीए बीएड के एमेनी डिग्री एने रात दिवस मेहनत मजूरी करी ने ए डिग्री प्राप्त करशे समाज ये लेके उनिवर्सिटी एनी परीक्षा ले छे परीक्षा मा उत्तेण थाया तो पछी अने सर्टिपिकेट आपे छे कि आ होद्दा माटे आ लायक छे पछी संगर्ष करी इंटर्यू आ प्रोसेस बाती पसार थाया अने पछी समाज ये शिक्षक तरीके नो हुद्दो आपे छे तराबर खराय करया पछी मफद्मान अथी मर्दू एंजिनियर के डॉक्टर थभू हो तो ये रात दिवस मेहनत मजूरी कर भी पड़े छे एंबीबीएस डॉक्टर तरीके नो हुद्दो आपे छे जो एमा उतीन न थाय तो समाज ये शिक्षक बनवा माटे फ्रचार करवा माटे जवानी जरूर न थी समाज येनी खराय करे शे औनि लाइकात केड़वे शे ऑटोमेटिकली समाज येनी सिक्षक तरीके नो होद्दो आपे शे तो मेहनत मजूरे करीने जे प्राप्ण करवा माँ आ आपे छे आ दरज्याओने प्राप्त दरज्याओ तरीके ओड़कवामा आएशे आजना टेक्नोलोजीना यूगनी अंदर स्रम अभिभाजाननू महत्व वजू छे पहलाना समयनी अंदर प्रमपरागत समाजनी अंदर अने गामडावनी अंदर पुटोमनी अंदर बद्धाज कामव बद्धाज लोको एक साथे करे सादू सरम विभाजन हतू एक वरी जटिलता नौती खेडू तो होए तो एक खेतीनू काम करे स्त्रियो होए तो एक घर्णू काम करे परन्तु गर्णु काम करया परशी पासी ठेटी मा मदद रूपपन ठाए जादूस्रम्य विभाज दने येना कोई चुस्त दोरणों नहें ता ये आ काम आज करे अने आ काम आज करे येवी कोई चोक्कस व्यवस्था नौती येना चोक्कस कोई नियमो नौता येना चोक्कस कोई समाजे अथवातो सरकारे कोई काईदाओ बनावे नौता सव साथे मलीने सहियारू जिवन जिवता हता आजे आजना आधोनिक युगनी अंदर उद्योगी करण थयो शे नवी टेक्नोलोजी आवी शे एना परिना में स्रमविभाजन थयो शे एक जिटेबल उपर पांच कर्मचारी बेठा होई तो पांचे पांच कर्मचारी नू काम अलग अलग छे एक विजा नू काम एक विजा करी सकता नथी आने जटिल स्रमविभाजन केवाई कॉम्पुटर डिपार्टमेंट वारो फक्त एक कॉम्पुटर नोज नू काम करे शे एने फक्त कॉम्पुटर नी डिगरी प्राप्त करी शे एने एज काम करवानू शे बाजु मां बेठेलो एकाउंटन्ट जे शे एकाउंटन्ट तरीके नू काम करे शे एनि कॉंप्यूटर मां ओपरेटर तरीके एनू काम नथी ये नज करी शके वेपार वानिज्य उज्योगो के कर्मचारियो एनि आपरे श्रम विभाजन कामनी वहचनी जोईए तो आदे ते कामनी वहचनी थाई छे एना माटे दरेकना आदवा निती नियमो काईदा कानून छे तो एकजी टेबल उपर बैठेला पाच करमचारियो पोत्पोतानू आधवू काम करेश आने जटिल श्रम विभाजन कहवा मा आवेश आने आ जटिल श्रम विभाजननी अंदर एने मैनत मजूरी करीने एने जहते लाइकात केड़वी चे कोईने एकाउंटन तरीके नी ला एंजीनियरिंग ने लाइकात केड़वी चे कोईने डॉक्टर केड़वी । दरेक व्यपति पोत्पोतानू आघवू कारिय करेश दर्येक नो आगव होत्तों छे तो आ प्रमाणे जारे समाजिमा स्थान मले जारे एने प्राप्त दर्यो तरीके उलखवामा आले छे तो अर्पित अने प्राप्त दरद्धो बेनी वच्चे तफावत छे अने बन्ने दरज्याओनु समाज मा आगवु एक महत्त वाशे। अने ए दरज्याओना आधारेच निति नियमो दोरणो नकित थता होईचे और समाज व्यवस्ता मजबुत रिते चालेचे। जो आ दरज्याओनी वहच्चनी नहोई तो ए व्यक्तिना दोरणो वर्तन करवाना चोका से निति नियमो के दोरणो पन नहोई। तो धोरणो ना अस्तित्व माटे, समाज ना अस्तित्व माटे, समाज ना श्प्रक्चन ने टकावा माटे, आब दरज्याओ ए खुब महत्वना छे। एना पछी एना साथेज संक्रायोलो ख्याल छे भूमीका, दरज्यो औने भूमीका एक सिक्काना बे पासा समाज छे। पोटाना परिवार साथे रहतो होई, त्यारे एक कोईक नो पीता पण छे, कोईक नो पती पण छे, एज व्यक्ति जारे परिवार माँ पीता के पती छे, जारे नोकरी पर जाई छे, त्यारे एक कर्मचारी तरीके नो धरज्यो भूगवे छे। ये जे व्यक्ति स्त्री के पूरुष होय तो पूरुष तरीके ना अधिकारो पन बगवे छे, स्त्री होय तो स्त्री तरीके ना अधिकारो पन बगवे छे, ये जो हिंदू समाजनुमा साथे जोडायेलो वाये तो हिंदू तरीके नो पन एपोते दरज्यो बगवे छे, तो एक ज व्यक्ति एक साथे अनेक दरज्याओ भोगवे छे जयने दरज्या समूज चाहे दरज्याओ नो एक समूज चाहे तरीके ओळखवा माहरे छे एनु अर्थ ए थयोolly कि व्यक्ती जेटवा दरजजाओ भोगवेड़े चे एटवा जए एम पिल्यं पिल्या स संदर्ब मां व्यक्ती ये करवानू वर्तर अथवा तो ए दरज्या साथे संक्ड़ाएला लोको एनी पासे जे वर्तने नी अपेक्षा राखे शे ए वर्तन ए व्यक्तिनी भूमिका शे दरज्या साथे संक्ड़ाएला लोको ए व्यक्ति पासे जे वर्तन नी अपेक्षाओ राखे शे ए वर्तन ए जेते व्यक्तिनी भूमिका शे दखला तरीके अमना कईवे प्रमाणे के यह जारे घरे होई त्यारे कोईकनो पती शे तो पती तरीके यहने शू करवू जोई यह पता तरीके यहनो रोल शू छे तो बालों को एनी पासे अपेक्षा राखे शे के गर्णी अंदर पपा होई तो पता ने वाल करे पता नी जरूरिया तो संतो शे पता ने हरवा फरवा लई जाए बता नी रेख देख राखे आने सेक्षणि के सामाजीक जरूरिया तो हुए तो आने हूप अने मदद करे तो समाजना courageous अन्य लोको से अन्य लोकोत पासे पिता पासे अमूख प्रकार नी अपेक्षा राखेशे ने यह अपेक्षा यह संतो शु जो तरीके नो फरश जो ज़्यारे ये नोकरी जाईए छिए तैरे येना रोल साते इनुह जुज बदड़ाई छिए ये दरजन सकवरी होग पन्द त्यूphon गाया पछी ये कोईन Sonar Committee ुद्भा पद द मुद ऒवाय खिए । पropag सथे संकड़ायेला अन्य लोको एतले दरवाजे आवभा जवावारा लोको एवी अपेक्षा राखे के सेकुरिटी वारो यहनु वर्तन सारू हो बदाने मदद रूप थाए बदाने गाईड करे बदाने साथे सारो व्यवहार करे ए समाज्ञा लोको नी अपेक्षा छे अनि ए अपेक्षा ए सिक्षक तरीके नो हुद्द भोगवतो होए तो शिक्षक तरीके एनो रोल एनी भोमीका कारण के एने दरजो शिक्षक तरीके एनो मढे उशे तो विद्यार्थियोंने सारू भणाववू एनो समय सरे नी परीक्षा लेवाए रिजल्ट अपाए एनो सारे बाड़ों कोनु सारे दिते गड़तर थाए ए शिक्षक नो रोल शे शिक्षक नी अपेक्षा ओछे शिक्षक पासे समाज आभी अपेक्षा राखे शे तो आपेक्षाओ समाज नी अपेक्षाओ ए एनो रोल एनी भुमिक आछे डौक्टर तरीके एने जो दरच आपेव होए तो डौक्टर समाज ना लोको नी सेवा करवी आरुक्य विशायक सेवाओ करवी कोई नू आर्थिक शोषण न थाए बदाना हेल्थ नू ध्यान राखवाएमा आवे यानू वर्तन व्यवहार लागणी शिल होए मदत रूक होए यानी सेवाओ सारामा सारे सेवाओ आपी शके आज समाज नी अपेक्षा चे डौक्टर तरीके डौक्टर पासे लोको ऑं समाज आनी पासे अमोग अपेक्षाओ राखे झे अनिे центр कोई शंतोषवी समाज जे स्थान आप एशे तो एम्लेम स्थान नथी अब तू समाज ने ये स्थान आपवा पाच्छड एने किटलीक अपेक्षा हो छे डॉक्टर पाशे, एंजिनेर पाशे, शिक्षक पाशे, पीता पाशे, पत्नी पाशे, एनी सासे संक्ड़ाएला लोको एनी पाशे किटलात वर्तनों नी अपेक्षा राखे छे कि आ मने आनी पाशे ती मलवू जोई ये पीता पुत्र पाशे अपेक्षा राखे छे कि मारो दिक्रो बने करने ने होश्यार बने सारी नौकरी ले अने अमे जारे उमर लायक बनिये त्यारे अमारी सेवा करे आ माबापनी अपेक्षा राखे दिक्रा पाशे नी तो दिक्रानों होतो अमने नथी मलवू दिक्रा पाशे किटलिक अपेक्षा ओछे माबापनी अने ए अपेक्षाओ संतोश्वी ए दीकरानी भुमीका छे एनी ब्यूटी छे एनी फरज छे तो समाज नी अंदर किटलाक दरज जाओ समाज जन्मना आधारे आपे छे किटलाक दरज जाओ भ्यक्ती मेहनत मजूरी करीने पोतानी आवड़त जे छे समाज मां साबीतिक करी बतावे छे अने समाज ने आपे छे आपे पच्छी एनी पासे अपेक्षाओ राखे छे ए अपेक्षाओ ए व्यक्ती नी भुमीका छे जो भुमीका वजरवाम विजो प्रश्ना ये थाए कि व्यक्ती ने अमुक भुमीकाओ एने अमुक दरज जाओ तो आपे दीता समाजे पन मानों के दरज जाओ साथे संक्राएला लोकोनी अपेक्षाओ संतोष्वामा व्यक्ती जो निश्फर जाए तो समाज यानी पासे थी दरज जो चीनिवीपन लेतू होई इसे माटे अपेक्षाओ संतोष्वी ये जरूरी इसे जमके मना मैं कहिऊ के शिक्षक तरीके जो शिक्षक तरीके एनो दरज जयादे समाजे आपे ओछे येतना शिक्षक तरीके नो रोल अधा करवामा जो ये व्यक्ती निश्फर जाए एनो शिक्षण कारिये योग्ये न होई बालोकोनी जरूरी या तो ये संतोष्टो ना होई बालोकोनी महत्व कांग्षाओने ए जेशे एनो ये जो प्राधान्य न आपतो होई सतत रिजल्ट डाउन आउतू जो तू होई तो समाजना लोको एक दिवस एकट्ठा थाईने आम केशे का आज शिक्षक में गर्वेगों करो ये चिनवी लेशे का आनू काम नथी एनो होद्दो जे दरज जो छे एक शिनवाई जतो होई छे डॉक्टर तरीके सेवा आपवामा एक दाच निश्पड जाए तो समाजना लोको एने डॉक्टर तरीके नू लेबल शिनवी लेता होई छे जे समाजे आपे उचे समाज पाचु लही लेशे समाजे पोताना दिक्राने दिक्रा तरीके नी अपेक्षा एने होद्दो आपे उचे तो जो दिक्रा तरीके ये पोतानो होद्दो जो अनू वर्तन न जाडवी शके तो दिक्रा तरीके नो होद्दो पन माबाप लही लेत जनके माबापनी अपेक्षा छे के दीक्रो मोटो थाए त्यारे अमारी सेवा करें पन जो ए सेवा करवा मान निश्वर जाए यानि माबापने वृद्धा श्रम मा धकेली दे के अना करतातो दीक्रो नहोत तो शारू कारण के ए अपेक्षाओ संतो श्वर में निश्वर गई होज्व प्राप्तदर जानी अंदर तो एनो रेष्टाचार करतो होई क्लार्ग तरीके नौकरी लिदी होई औने प्रमानिक पणे औने नौकरी करवी समाज नी अपेक्षा आछे पने ब्रष्टाचारी पाके तो समाज एक दिवसे एने लांच रुष्वत मां पकड़ाईने एनों होदो छिनिवी लेएशे तो समाज नी अंदर व्यक्ती ने अनेक दरज्याओ आप्वा मा आव्या छे दरज्या आप्वा ना परिणा में व्यक्ती ये अमुप्रकार नों रोल अमुप्रकार नी आने भुमिका अमुप्रकार नी आने फरजो आने बजावानी होई छे आने ए फरजो ए आनी भुमिका त्रिजो मुद्ध्वाईया आये छे के कितलिक वखत जेम अनेक दरज जाओ छे अनेक एने भुमिकाओ बजबवानी छे तो त्यारे व्यक्ती द्विधाँमा मुकाई छे, संगर्शनी परिस्थिति मा मुकाई छे मान्सिक तरणावनी परिस्थितिमा मुकाई छे यने भुमिका संगर्श कहवा मावे छे conflict, संगर्ष, एक साथे बे role, एक साथे बे duty, एक साथे बे फरजो, जारे व्यक्ति ने बजावानी होए, त्यारे व्यक्ति एक भयंकर conflict मा संगर्ष मा मुखाएचे, त्याने मानसिक संगर्ष कहवा मारेच, बार देखा तो नथी, पन मनवा एस द्रिधानी परिश्थिती मां हूँ, आ करू के आ करू, एक करवा जाईचे तो विजु छूटी जाईचे, आने संगर्ष कहवा मारेच, एक साथे रेक्ति जारे बे बोमी का भज़वानी होए, त्यारे एक छूटे छे औने एक करी शके छे, त्यारे कौने प्रूबू अने करने प्राधान ने आपको ये ज्रिधानी परिश्थिती मारेच, एक संगर्ष कहवा मारेच, एक एक एक्जाम्पल आईचे आउँ आपिश, दाखला तरीके कारेन के साइकोलोजीकली आखो विशह इशे, मांसिक संगर्ष निस्थिती इशे, कोई व्यक् अने वच्चे उबो राखे, एने पांच मीटर आगर आईएं एक जहरीलो साप छे, आबाजू उन्दों कुओ उछे, एने फरज पाडवा मां आवे, कि 2 सेकंड नी अंदर तारे नेने लेवानों छे, तारे आबाजू कूदी ने पिलवाजू पड़े तो जिव बच्चे पांच सेकंड मां तारे स्थान फोडवानों छे, तारे एक शणे तो जिव बच्चे, आबाजू जहाओ तो साप करड़ छे, मारू जिव जोखम मां छे, आबाजू दोड़ू तो आबाजू उन्दों कुओ उछे, कदा जू नहीं कुदी शकू, तों कुओ आमां पड़ि जिव गुमाविश, त्यारे ए मानसिक एविस थितीमा मुखाई छे, क्यों कई माजू जओ आणि एक सेकंड मैंने नेणई लेवो छे, त्यारे एक संगर्ष्मा मुखाई छे, क्यों शू करू, आ करू के आ करू, आनि तक्काल नेणई लेवानी आनि फरज पड़वा मां समाजनी अंदर पण बराबर आवुज छे, कि रैक्ती अनेक दरज जाओ भोगवे छे, अने अनेक दरज जाओ भोगव तो होवाना नाते, यने अनेक फरज बजावानी छे, पन क्यारे के ओ बने, कि एक ज़ समय बे भुमी का बजवानी आवे, त्यारे एक करी शक्ये छे एक छुटे जाई छे तो कईू करू और कईू छोड़ू ये दिधानी परिश्थी तो ये भूमी का संगर्ष कहवा महारे छे खास करी ने परंपरागत समाजनी बात करिये तो ब्रिटीश यूग पहला करनके ब्रिटीश यूग पहला तो परंपरागत समाज व्यवस्थाओ हती समाज मां अमुक दर्ज्याओ थोपी 42 वामां आवता हता के स्त्री तरीके जन्म लिदो छे एटले आने आरीटेज जिववानू छे और शिक्षण नथी लेवानू गर काम एज और भूमिका छे गुरूहिणी तरीके जिववानू छे पती छेवा एज प्रभू शेवा छे आज तारो रोल से, आज तारो होद्दो शे, परंपरागत समाज व्यवस्ता है आदोनीक समाईन येंदर एटले के ब्रिटिश यूप पसी परिवर्दन आवियो छे उद्योगी करण थयू, शहरी करण कथ थयू, मुल्यो मन्यताओ बतलाया नव बंधारण ने काईदा कानूनों आविया, अने समाज व्यवस्ता हवे बदलाई छे इटले श्त्रीनों परंपरागत जे होद्दो तो येनी साथे साथे व्यावसाय करी ने पोतानों स्थान बदली शकी आजे शिक्षन मेडवे छे, व्यावसाय करे छे, राजकारण मा जोड़ा, इटले होत्तो येनों बजलाए होचे, प्राप्त दरजो अवे मेडवी शके ये ये इटला माटे वुद दाहरेन आपोछू, कि स्त्री के दलित समाज के अन्य समाजो ये समाजो आजे संगर्ष करीने आवलत केडवीने, लाइकात केडवीने ए नवा होत्ताओ, व्यावसाय क होताओ, एने प्राप्त करी शकवानों अवकाश एने प्राप्त थायो छे, एनी साथे साथे परंपरागत समाज व्यवस्थाए आपेला मुल्यो मन्यताओ, होत्ता परिवर्तन आविव नजी अन्य परिणा में केटनी कवकत व्यक्ती मारे आ करवो के आ करवो यानी द्रिधानी परिश्थिती मां मुकाईश जम के दाखला तरीके एक उदाहरण के स्त्रीनों उदाहरण लईए तो स्त्री जे छे ए जारे घरमा होई छे त्यारे ए माता तरीके पत्नी तरीके एक ग्रहीनी तरीके एने पोतानों रोल कारण के माता के दिकरी के ग्रहीनी तरीके नों समाजे एने स्थान आपिव छे ग्रहीनी तरीके पत्ति तरीके एने ड्यूटी एने फरज आने बजावानी शेए जो यह बजावा मान निश्फर जाए तो समाज आनों होद्धो छिन वी ले शेए का तो छुटा छेडा मा परिवर्तित थाए का तो काडिमू के समाज मा अपमानी थाए अलग रहवानों वारो यह छोड़ी शक्ति न थी ग्रहीनी तरीके के माता तरीके के पत्नी तरीके एने समाज आपेलो जी दरज जो छे अने एनी फासे जी अपेक्षाओ राखे छे यह तो यह आने संतोश वानी थाव बिजी बाजू बाजू बदलाएला समाज नी अंदर आजे महिला शिक्षित बनी ने ये आधुनिक व्यावसायोँ मा पन जोडाई शे है यह नवा व्यावसायो ये अपना व्याच है अनि वीजी बाजो जुना व्यावसायो जुनी अप्यक्षाओ पन चालू शे । जो ग्रुहीनी तरीके न्याय आपना जाई छे तो एक सारी व्यावसाई क्लास बन अधिकारी के व्यावसाई तरीके ना दर्थ जादूनिक दर्थ बुमिकान यंदर निश्फर जाई छे बन्येरी निया नथी आपी सकती जमके एक आदर्श माता तरीके पोताना दिक्राने अग्यार वागे स्कुल मा मुकवा जवानू छे केजी मा भणे चे एक माता तरीके एनी फरत छे परन्तु आदर्श माता तरीके पोताना बालक ने पोते मुकवा जवानू जीव छान थाए के ना ना मुझ चोक्क शे एने शाड़ा सुदी मुक्या ये शू शाड़ा माज छे जो कोक्ति साते मुक लेत आखो दिवस एना मनमा रहा करे के बालक पौचू हो छे के नई पौच शाड़ा करी शके तो माता तरीके पालक नि रहे देखबाल राखवी ये माता नो रोल छे विजी बाजु एक लाज एक व्यावसाइक स्वित्र मा पुड़ाई छे भणे गंडी ने एटीचर बनी शे तो टीचर तरीके अग्यारवागे पोतानी स्कूल मा पुन एन्ष टी तो नौकरी मा मोड़ी पड़े छे, तो ना बहुत हैं के छे के बेन रोज लेट आओए नहीं पोस आए, तमें समय सरे आपो, तमें टीचर छो, तमें मोड़ा आओए नह चाले, तो ए बालक ने न्याई आपपा जाए छे, तो आबा जो स्कूल नी अंदर ए न्याई नतिया स्कूल मा न्याई आपपा जाए छे, तो बालक नी चिन्ता एनी व्यथा एने सतावे छे, ब्यमाथी एक जैने करवानूँछ, ग्रहीनी के माता तरीके नो रोल अधा करवा जाए तो आइया निश्परता, आइया निश्परता, त्यारे एक द्रिधानी परिस्थिती मां आने ग्रिधा केवा मावेश, आने संगर्ष केवा मावेश, तो दरेक व्यक्ति समाजिनी अंदर आवी एक मानसिक संगर्षनी परिस्थिती मां मुकातो होई छे, आवी मानसीक संगर्षिनी परिश्थिती एने भुमिका संगर्ष तरीके उडखवामा आउतू होई छे अने भुमिका संगर्ष खास करीने स्त्रियोना संदर्बमा आपने जोई शक्किये छे तो बे कंसेप्ट एक दरज्जो अने एक भुमिका अने त्रीजू छे भुमिका संगर्ष एना विशे में समझावा माटे प्रहत्नक कर्यों छे एना पछी बिजो कंसेप्ट छे सोशियलाईजेशन सामाजी करण सामाजी करण एक लांबी अने जटिल प्रक्रिया छे व्यक्ति सतत समाजना धोरणों, मुल्यों, मन्येताओ, रीट, रिवाजों, काईदा, कानूं एनू संस्थिकरण करवू औने युग्या संस्थिकरण थाए तो समाज व्यवस्था टके है छे एकले समाज व्यवस्थान एक पायानू एकम ए सामाजी करण छे समाजी करण विजा सब्दों मा कहिये तो नव जन्मतु बालक ए नवा बालक ने सामाजीक प्राणी बनाववानी आखी प्रक्रिया जने सामाजी करण तरीके उलखवामा आवे छे अने आ सामाजी करण समाजना अस्तित्व माटे ए खुब जरूरी छे एतले नवु जन्मतु बालक विजा शब्दों मां कईये तो नवु जन्मेलू बालक ए एक जैवीक प्राणी छे आ जैवीक प्राणी ने सामाजीक प्राणी बनाववानी एक लांबी अने जटिल प्रक्रिया जैने सामाजी करण सोशलाइजेशन तरीके ओलखवामा आवे छे बालक जारे जन्मे छे त्यारे अन्य प्राणियों नी जेम ये पन एक जैवीक प्राणी होई छे एने कया हाथे खावू और कया हाथे न खावू एनु नौलेज नती होतु भूख लागे एने भूख लागे छे जैवीक छे एटले भूख लागे छे पन भूख केवीरीते संतोष भी एने एनामा एनु नौलेज नती होतु एटले नवा जन्मता बालक ने सामाजीक प्राणी बनाववानी प्रक्रिया जने समाजी करन तरीके ओड़क्वामा आवे चे जारे बालक जन में चे त्यारे प्यल्लू एक कुटुमनों सब्य बने चे कोई कुटुम मां कोई परिवार मां जन मले चे कोई माता ना उदर मां एक जन मले चे समाणेरी ते एव केवाई के बालकनू सनसकारी करण बालकनू समाजी करण जारे बालक माताना रुदतर मां होय 천 त्यारकीज आनू सनसकारी करण नी प्रक्रियां शरूद हति होयी फू ön आपने महाभारतमा अभी मान्यूना उदाहरन की आपने समझी शक्किये चीए आजे पन आजना समय नी अंदर पन जारे बाड़क गर्भ मां उछर्टु होए त्यारे आपने जो ये चीए के माता हो सारा पुस्तकों वांचे अध्यत्मिक पुस्तकों वांचे मंदिरे दर्शने जाये एक खोराक ज्यान राखे कारण की नौ जन्मतु बाड़क तंदूरस्त अने सु संसकारी जन्मे इतला माते माता पैल्ले थी जैनी केर लेशे जन्मे पच्छी एन्ने एक सामाजी करेनी प्रोसेस मां मुकाईशे एन्ने समाजेना दोरोणों मुल्यों मन्यताओ एन्ने सिखवववा मा आवेशे तो पैली एजण्सी चे कुटुम ध्वारा जन्मता बाड़क पन्नो सामाजी करन करवा मां आवेशे कारण के जारे बाड़क पन्ने में अचे प्यारे यह कोई जन्मा ग्नातिनों सभ्या न थी कोई धर्म नो सब्व्य न थी, कारण के कोई धर्म तरीके येने जन्म लिदो, ने हिंदू तरीके न थी जन्म लिदो, कि मुस्लिम तरीके जन्म न थी लिदो, येने कोई गिनाती ना सब्व्य तरीके जन्म न थी लिदो, येने फक्त एक जैविक बालत बनीने जन्म लिदो पण जन्मल इधा पच्छी माबापती एनी सोशलाइजेशन नी प्रक्रियानी शरुआत थाईज। बालक जरे जम्वाबेशे त्यारे एने बनने हाथ जेशे एक सर्खा लागेश। परन्तु ये डाबोवाद जरे खावा उँचो करे त्यारे एनी माता एने टकोर करेचे पकड़ी राखेचे एने सतत एने जम्णा आथे खवड़ावा माटे प्रयातन करे। वारम वार आ रिपीट थाए पची जम्णा हाथे जे खाव एनी आदत बनेश। आने सोस्यलाइजेशन करेचे तो अमुक जे आदतो छे ए आदतो कुटुम मा एटे माबाप पासे थी सिखवाडवामा आवे शे। के आनी साथे रमवा जवू, आनी साथे रमवा न जवू, बालत करीके आभा कपड़ा पेरवा, आभा कपड़ा न पेरवा, ये वारम वार पची माता येने क्यारे क्यारे टकोर करे, माबाप येने टकोर करे, येवा पोशाक, येवी भासा, येवी रहेनी करनी, दिमे दि जन्मत फिने शाकाहारी के मासाहारी बनावे उच्छे जन्मत ही जन्मत ही जाने संसकारी करण करिए उचे बेटा आपने शाकाहारे चीए आपने शाकबाजे चीवे कशुक खवाई नहीं आने मोटो थाया पच्छी ए ए ए शाकबाजे चीवे विजुक त्दाज कशुक भूल थे खई जाए तो शरेर एने एने श्विकारतू नथी एने वोमेट थाई जाए चे कारण क्यानी आदत अमुक प्रकार ने शे अमुक वस्तो ये श्विकारी शब्तो न थे तो आरे ते नवा जन्मता बाळक ने माबाब द्वारा संसकारोनू सिंचन करवामा आवे शे अने ए संसकारो वारम वार रिपीट माबाब द्वारा थाता होवा थी ए आदतमा परिवर थाई छे तो कुटुम ध्वारा समाजी करण करवु। फैला तो ये दबान पुरवक्नु शामाजी करण। ये बालक जे छे जहिवीक प्राणी छे जहिवीक प्राणी होवाना परिणा में अमुक प्रकारनु वर्तन करे तो माबाप एने वर्तन न करवा दे। एने दबान पुर्वकनू सामाजी करण कहवा मावे छे कर आतो नज थेज करवा आ नज करी शके आपड़ू काम नथे दाखला तरी के बालक जारे पेलाल चालता शिखे शे त्यारे ब्यपद्रे चालता शिखवाड़ू दबान पुर्वक एने अमुक रित थी एने जो अमुक रिते ये चालवा प्रयत्न करे तो एने पोताना माबाब एने दरावी ने धमकावी ने अमुक रिते चालता शिखवे शे अमुक रिते खाता शिखवे शे अमुक प्रकानी बोडी लेंग्वेज एने शिखवे शे बालक नानू होए त्य त्यारे क्या गंड्की करवी न क्या गंड्की न करवी यह रहां न के भने ने मिन्य खंगार्टी न ना न व आद मिने अध्या थ करवानी जग्ड करवी और वं रेट्रन और जुआ है डालगे બीक લાગે કે ગયા વખતેમે ગરની વચ્યવજ ગંકી કરીતી તેારે મમી એ મને મારીં થુ ફરેથી આંંં યાં કર કરુવક અમુક આદતો માબાબ ધવારા શીખવવામાં આવેજ એને ભાશા શીખવવામાં આવેજ સરુવાતમાં અમુક શ પણ શરુવાત માબાપત એની મંમી કરેજ એની માપા કરેજ કે આરીતેજ બોલવાનું છે જો ખોટુ બોલે તો એને એને દબાણ કરેજ એનો ખોરા કેવિદીતે ખાવો અને ક્યારે ખાવો કેટ્લો ખાવો એને દબાણ પૂર્વક એને શ આને કેવાય સામાજીકરો બાળકનું ઘતર કરો બારકમાં સામાજીક સંસકારોનું સિંચન કરો અને એ સિંચન સરું આતમાં દબાણ પૂરવત કરવામાં આવે જો સ્વઈચીક હોય તો ઘડતર નથાય દાકલાં તરી કે અમણાં માણા લેવલ સુધી જવું પડે એને દબાણ કરું પડે બાળકો જારે કોઈ અજોપતુ વર્તણ કરે તારે સોટી કે બામારે છે તો શરુવાત માં દબાણ પૂરુવકનું સામાજી કરણ હોઈ છે પછે બાળક જારે મોટુ થાય છે ચારે જઈવીક પ્રવુત્યોનું નીયમન અને નીયંત્રણ જઈવીક કેટલીક બાળક જેશે એ મણા કયું કે જઈવીક પ્રાણી છેટલે કે જઈવીક આદતો લઈને જંમે છે એનો નીયમન અને નીયંત્રણ એ કુટુમ દવારા દખલા તરીકે ભૂખ લાગવી એ જઈવીક એની જરૂરીયાત છે પાની પીવું કે ખાવુ એની જઈવીક જરૂરીયાત છે એને અમુપ્રકાની લાગણીઓ કે પ્રેમ એની જઈવીક જરૂરીયાત છે સ્વાસો સ્વાસ એની જઈવીક જરૂરીયાત છે તો ભૂખ એ જણ્મ જાત છે બાળક એ ભૂખ લઈને જણ્મીં છે જો એ જઈવીક જરીયાત તો ન સંતો શ જીખવે છે કારણ કી ગમે દેવુ ખાવુ તો પશી પ્રાણી અને માનવીમાં કોં તફાવત નારે પણ એનું કે માં સાહારી એને ગળ્થુતી માં એનો પરીવારે એને શિખ્વે છે કેટ્લુ ખાઓ અને કેરે ખાઓ આખો દીવાસ ખાખાના કરે અને હેબીટ બનાવી પડે કેવઈ સવારે ચાનાસ્તો પછી બારવાગે ભોજન પછી સાંજે ભોજન પછી યની હેબીટ બને છે પછી બારવાગે ભોજન પછી સાંજે ભોજન પછી યની હેબીટ બને છે પરીવારમાં થી પેલ્લે થી મે બારવાગે જમે લોજ્ય એટલે પંને પેલા પોખ નઈ લાગે ઉંગ અની જઈવીક જરુરીય છે માંશીક સંતોષ એની જઈવીક જરુરુરીય પણી ક્યારે ઉંગુવું અને કેટલુ ક્યારે અને કેવીરીતે સન્તોષ્વી એના પરીવાર પાશેથી શિખે છે જઈને સામાજી કરણ કહવા માંદે વ્યક્ત્વનો વીકાશ વ્યક્તી જારે ખીલે છે તેરે પોતાના પરીવાર માં ખીલે છે એને ખીલવાનું પરીવાર માં થી મળે છે અને પરીવાર માં થી મળે છે અને પરીવાર જો એને વાતાવરણ આપે તો સારો એમ કે એ વ્યવસાય કરતા કે સારો જક્તી પણ બની શકે છે જમકે ચોમાસાની અંદર વર્સાત પડે અને વાતા આજે સમાય પૂરો થાયો છે છામાકરચુ નેક્સટ ટાઇમ યની આપરે ચર્ચા કરીચુ થેંક્ય વરી મચ્શ